जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि किसी भी यूपीएस का जो transformer होता है उसको हम लोग 12 वोल्ट को कैसे बनाएंगे। क्योंकि कोई भी हमारा यूपीएस का जो transformer होता है वो बेसिकली 6 वोल्ट का आउटपुट होता है उसका, या फिर वो 7 वोल्ट का होता है, ठीक है। तो उसको हम लोग 12 वोल्ट को किस तरह से बनाएंगे, और दोस्तों इससे रिलेटेड बहुत सारे आपके मन में सवाल आएंगे, तो वो सारे सवालों का जवाब आज इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए फिर हम लोग शुरू से सब कुछ शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बहुत लोगों को कन्फ्यूजन यह होती है कि कौन सा हमारा 220 वोल्ट में सप्लाई कनेक्ट करेंगे और कौन सा हम लोग 12 वोल्ट के लिए यूज करेंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि जिस साइड हमारा मोटा वायर रहता है उस साइड हमारा वोल्टेज कम मिलता है, ठीक है, मतलब कि वो स्टेप डाउन इधर रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा रेड और जो ब्लू है ये क्या हमारा मोटा वायर है, मतलब कि इधर वोल्टेज कम मिलेगा, और वोल्टेज कम मिलेगा मतलब कि इधर हमारा करंट ज़्यादा मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और वहीं देखते हैं कि इधर हमारा क्या है पतला वायर है, पतला वायर है मतलब क्या कि इसमें हमारा 220 वोल्ट सप्लाई देंगे, और इधर क्या है कि हमारा इधर करंट कम रहता है, ठीक है, इसलिए इधर पतला वायर का यूज किया जाता है। इधर कॉइल भी देख सकते हैं कि ये हमारा पतला है। अब दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पे यह आती है कि आखिर इतने सारे चार वायर हैं, इसमें हम लोग कौन सा वायर यूज करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसके लिए आपको मल्टीमीटर का सहारा लेना पड़ेगा, लेकिन दोस्तों इसमें आप सभी को सप्लाई दे सकते हैं। ये हमारा कोई कॉमन होगा इसमें से, तो देख सकते हैं कि ये हमारा ब्लैक वाला जो है वो हमारा कॉमन है, बाकी आप इन दोनों में से सप्लाई दीजिएगा तब तब पर भी हमारा transformer कुछ ना कुछ आउटपुट देगा, या फिर आप ब्लैक या फिर ब्लू को भी ले सकते हैं, या फिर ब्लैक या फिर येलो को भी ले सकते हैं। तो सब में भी आप आउटपुट देख सकते हैं कितना हमारा मिल रहा है। लेकिन हम लोग यहाँ पे पहले चेक करने वाले हैं इसका ओम नाप के, के आखिर कितना कितना ओम हमको मिल रहा है। तो मल्टीमीटर को हम लोग पहले ओम पे सेट कर दिया, ठीक है। अब चलिए पहले हम लोग इसको चेक करते हैं। तो एक तो हम लोग को देखिए ये जो हमारा ब्लैक रहेगा वो ब्लैक समझ लीजिए कि ये हमारा कॉमन ही रहता है, ठीक है। मैंने इसको पहले से चेक कर लिया है, आप चेक भी कर सकते हैं, सबको अलग अलग प्रोब पे लगा कर आप चेक सकते हैं, रेजिस्टेंस चेक कर सकते हैं। जिसका रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा हाई रहेगा वही हमारा क्या रहेगा, उसी दो वायर का मतलब हम लोग यूज में लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसको ब्लैक वाला में डाल देते हैं और सबसे पहले इसमें हरा वाला चेक करेंगे। तो इसका देखिए जो रेजिस्टेंस का वैल्यू है वो हमारा उन्नीस आ रहा है, उन्नीस ओम, ठीक है। फिर हम लोग डालते हैं इसमें ब्लू वाला में, तो इसमें देखिए हमारा पंद्रह ओम आ रहा है, इसमें देखिए हमारा आ रहा है यहाँ पे अट्ठारह ओम, सत्रह ओम, ठीक है। तो दोस्तों इसमें देखिए जो हरा वाला है इसमें हमारा सबसे ज़्यादा ओम मिला, मतलब कि इसमें हमारा बीस उन्नीस उन्नीस ओम मिल रहा है, मतलब कि हम लोग ब्लैक और ये ग्रीन वाला को यूज में लेने वाले हैं, बाकी ये दोनों को हम लोग यूज में नहीं लेंगे, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग जैसा कि जानते हैं transformer का प्रॉपर्टी होता है कि जो हमारा हाई वोल्टेज साइड होता है, मतलब जिधर हम लोग 220 वोल्ट सप्लाई देंगे उधर हमारा रेजिस्टेंस क्या रहेगा, हाई रहेगा, और इधर जो हमारा जो लो वोल्टेज जो साइड रहता है उधर हमारा रेजिस्टेंस क्या रहेगा, कम रहेगा। तो ये भी हम लोग चेक कर रहे थे कि क्या सच में हमारा रेजिस्टेंस इधर कम रहता है या फिर नहीं रहता है। तो दोस्तों एक प्रोब को हम लोग यहाँ पर लगाते हैं इसमें, और दूसरा को हम लोग लगाएंगे इस पर।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि बिल्कुल यहाँ पे इधर दो बता रहा है, मतलब कि इधर हमारा लो वोल्टेज साइड है। इससे भी आप पता कर सकते हैं कि कौन सा हमारा हाई वोल्टेज है, कौन सा हमारा लो वोल्टेज है। तो चलिए ये दो वायर को हम लोग यूज करते हैं और ये दो वायर को हम लोग कट कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये दो वायर को मैंने अलग कर दिया है क्योंकि इसका हमको काम नहीं है, इसी दो वायर को हम लोग काम में लेंगे। और दोस्तों जितना भी आपको यूपीएस का transformer होगा सभी में ब्लैक और ग्रीन इसी तरह के ये और ब्लू और ये जो येलो है, इसी चार कलर का आपको वायर मिलेगा। और जिसमें कि ये जो हमारा ब्लैक और ग्रीन को ही ज़्यादातर यूज मतलब किया जाता है, इसी को हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, बारह वोल्ट निकालने के लिए। और यही चार कलर आपको सारा यूपीएस का transformer मिलेगा ही मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये दो वायर को हम लोगों ने कनेक्ट कर दिया है इस प्लग के साथ। ये हम लोग एसी में इनपुट इसको करने वाले हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग साइड में कर लेते हैं और यहाँ पे हम इसको पहले यहाँ इसमें इनपुट हम लोगों ने दे दिया, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे हमारा ये करंट आ रहा है, देख सकते हैं कि ये हमारा, मैं यहाँ पे पहले लाइट बंद करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ और सब चीज़ दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। अब चलिए इसमें हम लोग सब चीज़ अच्छा से चेक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग मल्टीमीटर को एसी पे सेट कर लेंगे क्योंकि इधर में हमारा एसी वोल्टेज ही निकल रहा है और यहाँ पे हम लोग एसी पे सेट कर लेते हैं और इन दोनों का हम लोग वोल्टेज को चेक कर लेते हैं कि इसमें हमारा कितना वोल्टेज आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे हमारा छः वोल्ट आ रहा है, ठीक है। अब दोस्तों इसको हम लोग बारह वोल्ट को कैसे बनाएंगे, तो ठीक है दोस्तों चलिए हम लोग इसको अब बनाने का प्रोसेस हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने प्लग निकाल दिया है यहाँ पे सप्लाई का। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, तो सबसे पहले क्या करना है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो हमारा कवर है प्लास्टिक का, इसको पहले हमको हटाना है, ठीक है। इसको हम लोग इस तरह से ब्लेड मारकर इसको हम लोग कट कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो दो वायर था हमारा इस प्रकार से यहाँ पे लगा हुआ था, तो मैंने इसको डिसोल्डर करके यहाँ पे हटा लिया। यहाँ पे हमारा आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे चार वायर है, ये दो वायर एक साइड और ये दो वायर एक साइड, ठीक है दोस्तों। तो अब इन दोनों किसी वायर को क्या करना है कि हमको एक साथ कनेक्ट करना है, तभी हमको यहाँ पे बारह वोल्ट मिल पाएगा, ठीक है दोस्तों। क्योंकि ये दोनों आपस में ऐसे रह के जुट कर ये दोनों यहाँ पे हमारा सिक्स वोल्ट देते हैं, जैसे कि मैं आपको अभी चेक करा देता हूँ अच्छा से, ठीक है, ताकि आपको जो है कन्फ्यूजन पूरा दूर हो जाए। ये हमारा मल्टीमीटर रहा, ये वोल्टेज पे सेट है। और दोस्तों ये यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा ये छः वोल्ट ऐसे मिल रहा है, ठीक है। तो हमको क्या करना है कि इन दो वायर को किसी एक मतलब कि सटा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमको क्या करना है, इन दो किसी, अब कौन दो को सटाना है अब ये पता करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक वायर लेना पड़ेगा, ठीक है। ये हम लोग वायर ले लेते हैं, एक वायर ले लेते हैं, ठीक है। और हम लोग उसी को एक दूसरे को टच करना है जिसमें हमारा स्पार्क नहीं होगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं देख सटा चेक करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखते हैं कि जब मैं इनको यहाँ पे सटा रहा हूँ तो ये स्पार्क नहीं हो रहा, ठीक है। और जब यहाँ पे सटा रहा हूँ तो ये स्पार्क कर रहा है, ठीक है। मतलब कि ये और ये हम लोग कभी भी कनेक्ट नहीं करेंगे, हम लोग ये और ये कनेक्ट करेंगे। क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं।
अब चलिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग वोल्टेज को भी चेक कर लेते हैं कि कितना वोल्टेज हमारा यहाँ पे मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा प्योर 12 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने क्या किया कि यहाँ पे हम लोगों ने अपना 12 वोल्ट का transformer बना लिया, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे पूरा हमारा 12 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है दोस्तों। अब चलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा चेक करवा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों कितना हैवी हमारा यहाँ पे करंट निकल रहा है, ठीक है। दोस्तों ये जो हमारा transformer है वो मैक्सिमम 15 एम्पियर तक आपको आउटपुट में सप्लाई दे देगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे कि किस तरह से हम लोग इसमें सप्लाई ले सकते हैं। दोस्तों ये ये अभी हमारे पास फिलहाल ब्रिज रेक्टिफायर है और ये हमारा क्या है सिक्स एस सिक्स है, ठीक है, सिक्स ए फोर है इसका जो नंबर है, मतलब कि ये छः एम्पियर का, अगर छः एम्पियर का हम लोग डायोड लगाएंगे तो इससे हम लोग छः एम्पियर का आउटपुट ले सकते हैं। अगर अब दस एम्पियर का लगाएंगे दस एम्पियर, मतलब कि मैक्सिमम ये transformer आपको पंद्रह एम्पियर तक करंट निकाल कर दे देगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से देख सकते हैं कि जो छः वोल्ट का जो transformer था उसको हम लोगों ने बारह वोल्ट का बना लिया है और आप इसको किसी भी तरह का यूज कर सकते हैं, बिल्कुल बेफिक्र रहिए, बिंदास चलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा वो लाइक और डिसलाइक करके जरूर बताइए। फिर भी कोई दिक्कत रहता तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर अगला वीडियो बना दूंगा। और अगर आप इलेक्ट्रिकल से जुड़े रहना चाहते हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो चाहते हैं तो आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते हैं अगली वीडियो में।